जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Yes Bank के बारे में बात करेंगे। Yes Bank के मार्च के क्वार्टर का शेयर होल्डिंग पैटर्न जारी हो चुका है, तो इस नए शेयर होल्डिंग पैटर्न में हम लोग देखेंगे कि किसकी हिस्सेदारी बढ़ी, किसकी हिस्सेदारी कम हुई, और साथ में कुछ ऐसे अपडेट निकल कर सामने आ रहे हैं जिससे पता चल रहा है कि अब बैंकों का, इस बैंक का एनपीए कम होते हुए दिख रहा है। यानी कि कुछ ऐसा काम हो रहा है जिससे लग रहा है कि बैंक का जो लोन बड़े बड़े कंपनी लेकर बैठी हुई थी वो लोन चुक सकता है और बैंक का एनपीए कम हो सकता है। क्या है सारी बातें इस वीडियो में एकदम आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं। हम लोग जानते हैं कि यह जो Yes Bank है प्राइवेट सेक्टर का एक दिग्गज बैंक है। जी, बहुत सारे लोग कहेंगे कि दिग्गज बैंक पहले था अब नहीं है। भाई साहब, बैंक दिग्गज है या नहीं, यह सिर्फ share price कम होने से अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। कोई कंपनी छोटी है बड़ी है, वो उसके मार्केट कैप, उसका वैल्यूएशन, उसका फंडामेंटल से पता चलता है, न कि share price से। Share price फिलहाल कम है, लेकिन आने वाले समय में बढ़ेगा, ज़िंदगी भर तो यहीं पर नहीं रहेगा। अभी इसका share price है चौदह रुपया पचपन पैसा। लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान हल्का गिरावट के साथ आप देखेंगे zero point six eight percent की गिरावट के साथ इसने अपनी क्लोजिंग दी थी। और अभी देखिए ये हाई लगा चुका है सोलह रुपया पच्चीस पैसा का, यानी कि इसका जो share price है अपने हाई के बेहद करीब पहुंचने के लिए तैयार है। बस इंतजार है क्वार्टर फोर के रिजल्ट का। अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट तगड़ा आ गया तब तो फिर ये धूम मचा देगा। अब समझिए, इस वीडियो में हम लोग बेसिकली दो चीज़ों पर बात करेंगे। जो नया शेयर होल्डिंग पैटर्न जारी हुआ है उसके बारे में जानेंगे कि किसकी हिस्सेदारी बढ़ी, किसकी कम हुई। और मैंने जैसा कहा कि बैंक का एनपीए कम होते हुए दिख रहा है, तो इस एनपीए की जो रिकवरी हो रही है उसकी रिकवरी किस चीज़ से हो रही है, कैसे बैंक का एनपीए कम हो रहा है उसके बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपने जान, आपने सुना होगा Rana kapoor जब इस बैंक के डायरेक्टर थे तो उन्होंने बहुत सारे ऐसी कंपनियों को लोन दे दिया था जो पता था कि ये कंपनी लोन नहीं चुका पाएंगे, उनके ऊपर बहुत अधिक कर्जा था, फिर भी इन्होंने उनको लोन दिया और वो लोन नहीं चुका पाए। बाद में वो लोन चलकर एनपीए में तब्दील हो गए, बैंक का एनपीए बढ़ गया, उसके बाद share price धड़ाम हो गया। अब समझिए, एनपीए का मतलब होता है नॉन परफॉर्मिंग असेट्स। असेट्स उस चीज़ को कहते हैं जो आपको कमा कर दें, जिससे आपको पैसा मिले। आपका घर और आपका गाड़ी कभी भी आपका असेट्स नहीं हो सकते, क्योंकि आप उसमें पेट्रोल डलाते हैं, घर का समय समय पर मरम्मत कराते हैं, इसलिए जो आपका घर है, जो गाड़ी है, उसको लायबिलिटीज़ के रूप में काउंट किया जाता है। लेकिन अगर आपका गाड़ी भाड़ा पर चलता है, उससे पैसा आता है, अगर आपका घर किराए पर दिया है, उससे पैसा आता है, तो उसे आप असेट्स कह सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर घर और जो गाड़ी होती है उसको लायबिलिटीज़ के रूप में ही काउंट किया जाता है इकोनॉमिक्स में। अब यहाँ समझिए, जब कोई भी बैंक किसी कंपनी को लोन देता है और तो लोन्स पर जो ब्याज के रूप में रिटर्न मिलता है वो इसके लिए एसेट्स का काम करता है बैंकों के लिए। लेकिन बाद में जब लोन कंपनी चुका नहीं पाती और लोन का पैसा भी डूब जाता है, तब उसी को नॉन परफॉर्मिंग असेट्स कहते हैं, क्योंकि अब वो असेट्स नहीं रहा और उससे रिटर्न नहीं आ रहा है और साथ में लोन का पैसा जो था वो भी डूब गया, इसको एनपीए कहते हैं। उम्मीद करता हूँ आप यह बात अच्छे से समझ पा रहे होंगे। अब यहाँ आइए, हम लोग जानते हैं कि Rana kapoor के समय बहुत सारे ऐसी कंपनियों को लोन दिया गया, चुका नहीं पाए, जिसमें से कुछ कंपनियों के नाम मैं यहाँ लिखा हूँ। इसमें अनिल अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्रीज की कुछ कंपनी थी, इसको बारह हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए का लोन दिया गया था। इसमें सुभाष चंद्रा का था चौरासी हज़ार करोड़ का लोन इनको दिया गया था। डीएचएफएल को चार हज़ार अठहत्तर करोड़ लोन दिया गया था, ये लोग चुका नहीं पाए। ये कुछ मेजर कंपनी व्यक्ति के नाम लिखे हैं जिनकी जो कंपनी थी ये लोग लोन लिए थे अपनी कंपनी के नाम पर। अब समझिए इसमें जो अनिल अंबानी की कंपनी है रिलायंस कैपिटल, देखिए रिलायंस कैपिटल रिलायंस का ही एक सब्सिडीज कंपनी है, बहुत सी सब्सिडीज कंपनी रिलायंस की, जिसमें एक ये भी रिलायंस कैपिटल। तो अब इसकी नीलामी की तैयारी चल रही है, एनसीएलटी में यह, यह विवाद पहुंच चुका है और रिलायंस कैपिटल को खरीदने के लिए बड़े-बड़े दिग्गज कह सकते हैं कंपनियां लाइन में लगी हुई हैं, जिसमें आप देखेंगे तो टाटा ग्रुप, अडानी ग्रुप और Yes Bank भी, Yes Bank भी लाइन में है और Yes Bank चाहता है रिलायंस कैपिटल को एक्वायर कर ले। हालांकि अगर ये रिलायंस कैपिटल Yes Bank को मिलता है तो ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि Yes Bank को इससे अपना लोन का रिकवरी करने में फ़ायदा मिलेगा। हालांकि अगर टाटा ग्रुप और अडानी ग्रुप को रिलायंस कैपिटल मिल जाता है, ये लोग अगर रिलायंस कैपिटल को एक्वायर करते हैं तो Yes Bank को कितना फायदा होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन एक बात तो तय है कि जब इनके जो कंपनी है अनिल अंबानी की, इन्होंने जो लोन लिया है और इनकी जब कंपनी बिक रही है तो उससे जो रुपया वसूला जाएगा तो कहीं ना कहीं Yes Bank को फायदा होगा, क्योंकि अब अनिल अंबानी जिसके जिसका पैसा है उसको, उसको तो लौटाएंगे ना, तो हो सकता है Yes Bank को इससे थोड़ा बहुत फायदा हो जाए। अब आगे चलते हैं, जो इसका मार्च के क्वार्टर का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आया उसके बारे में आपको बतलाते हैं। समझिए ये जो मैंने कॉलम बनाया है ये मार्च क्वार्टर का शेयर होल्डिंग, देखिए क्वार्टर फोर का रिजल्ट नहीं आया है, सिर्फ शेयर होल्डिंग पैटर्न्स जारी हुआ है। तो ये क्वार्टर फोर का यानी कि मार्च के क्वार्टर का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स उसके लिए, ये क्वार्टर थ्री का और ये क्वार्टर टू का शेयर होल्डिंग पैटर्न्स मैंने लिखा है कंपेरिजन करने के लिए किस माह में कितना था। अब समझिए अगर मार्च के क्वार्टर में देखें तो एफ I I यानी कि जो विदेशी निवेशक होते हैं उनकी हिस्सेदारी बढ़ी है, सोलह पॉइंट दो दो परसेंट हो गई है, जो कि पिछले क्वार्टर में चौदह पॉइंट आठ सात परसेंट था और उसके पिछले क्वार्टर में देखा है तो तेरह पॉइंट आठ नौ परसेंट था। यानी कि Yes Bank में जो विदेशी निवेशक हैं वो अपना स्टेक लगातार बढ़ा रहे हैं। देखिए ये जो म्यूचुअल फंड वाले होते हैं, चाहे अपने देश के हो चाहे दूसरे देश के हो, इनकी पैनी नज़र होती है। इनके पास फंड मैनेजर होते हैं, काफ़ी हाईली क्वालिफाइड पर्सन होते हैं जो ये बैठ कर देख रहे होते हैं कि कहाँ पैसा बनेगा और वहाँ पर अपना पैसा लगाते हैं। तो कहीं ना कहीं जब ये अपना स्टेक इसमें बढ़ा रहे हैं तो एक बात तो स्पष्ट है कि Yes Bank में पोटेंशियल दिख रहा है। दूसरी बात डी I I वालों के देखें, जो हमारे देश के म्यूचुअल फंड और बड़े-बड़े इंश्योरेंस कंपनियां होती हैं, इनकी हिस्सेदारी भी देखेंगे तो मार्च क्वार्टर में थोड़ी सी बढ़ी है, अड़तीस पॉइंट सात छः परसेंट हो गया है, जो कि पिछले क्वार्टर में अड़तीस पॉइंट जीरो छः परसेंट था। एक चीज़ आप यहाँ समझिए कि अपने देश के जो अब हम डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की बात करते हैं तो तीन बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड जिसमें Motilal Oswal, Nippon India E T F और एस बी I मोती, इन लोगों का सबसे ज़्यादा स्टेक है डी I I के रूप में इस बैंक में, लगभग अड़तीस पॉइंट सात छः परसेंट में से देखेंगे तो यहाँ मैंने परसेंट के रूप में लिखा हुआ है, आ, लगभग कह सकते हैं कि डेढ़ दो परसेंट के आसपास इनकी हिस्सेदारी डी I I के रूप में इस बैंक में है। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी जानकारी मैंने जो बताया आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में पूछिए। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जहां मैं सबसे तफसील से समय देकर बातें करता हूं, उनकी समस्या को दूर करने का प्रयास करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।